आज आगे बढ़ने से पहले आपको हम बता दें कि आज बताने वाले क्या है। कल हम आपको बताए थे कि आपको पढ़ना है सिर्फ घनीय एकक कोष्टिका के बारे में, और घनीय एकक कोष्टिका में जो ब्रावियास लैटिस था, जो अरेंजमेंट था कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का, वह तीन तरह का था। वह या तो सिंपल क्यूब में अरेंज होता, या बॉडी सेंटर्ड में मतलब बीसीसी में अरेंज होगा, या फिर एफसीसी में अरेंज होगा। तो सिंपल क्यूब में यदि अरेंज होगा तो वह सिर्फ कॉर्नर पोजीशन पर जाएगा, बीसीसी में यदि अरेंज होगा तो कॉर्नर के सिवाय एक पोजीशन बिल्कुल बीचों बीच जाएगा, और एफसीसी में अरेंज होगा तो सभी कॉर्नर पर बॉल रहेगा और एक एक कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स सभी फेस के डायगोनल कट पॉइंट पर रहेगा। यही बात ना समझाया गया था। आज हम समझने वाले हैं कि जिस कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल से यूनिट सेल का निर्माण होता है उस कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का रेडियस कैसे निकलेगा, उस रेडियस का क्या संबंध होता है एकक कोष्टिका के भुजा की लंबाई से। और इस, और ये सब बात यदि आप जान जाएँगे तो किसी कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का रेडियस निकालना आपके लिए आसान हो जाएगा। इसीलिए ये टर्म इंपॉर्टेंट। देखिए, यदि आप ये समझना चाहते हैं कि कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का रेडियस क्या होगा तो आपको तीन इम-, जो इमेजिनेशन है वो आपको करना पड़ेगा, या फिर उसी चीज़ को प्रैक्टिकली आप यहाँ पर भी फील कर सकते हैं वीडियो लेक्चर, वीडियो देखकर। अभी जो हम आपको देखने के लिए कहें उसको थोड़ा ध्यान से देखना, और देखना ही नहीं बल्कि उसको फील करना कि वास्तव में यदि ऐसा होगा तो ऐसा होगा, इस तरह से तुमको लगे कि हाँ वो वैसा ही है जैसा हम बोल रहे हैं। ये फीलिंग जब आ जाए तब समझना कि तुम समझ रहे हो, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। देखो गौर से देखिए आप इसको, यह एक सिंपल क्यूब है क्या? इसमें सिर्फ कॉर्नर पर गेंद है, गेंद और भी कहीं नहीं है। देख पा रहे हैं आप? सुनिए, हम इसमें इस सब कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का ना रेडियस निकालने वाले हैं। यह सिंपल क्यूब है, क्यूबिक, क्यूबिक सेल है, सिर्फ कॉर्नर पर गेंद है, और ये गेंद इतना छोटा है नहीं जितना दिख रहा है, ये गेंद अभी बड़ा होगा। मान लीजिए इस क्यूब के भुजा की लंबाई ए है, कितना माने हैं? ए। यहाँ से लेकर यहाँ तक भुजा की लंबाई ए है। अब क्या होना है इसमें कि ये गेंद धीरे धीरे बड़ा होगा, कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स धीरे धीरे बड़ा होगा और बड़ा होने के बाद किस तरह का सिचुएशन क्रिएट करेगा उसको समझेंगे। देखिए ये बड़ा होना स्टार्ट कर दिया है और बड़ा हुआ और बड़ा होते होते जब बड़ा होगा तो वो जाल पूरा का पूरा खत्म हो जाएगा, वो दिखेगा आपको नहीं, रहेगा लेकिन दिखेगा नहीं। और इस दौरान आप देखिए गौर से, ये आपको नहीं लगता कि ऊपर का चारों गेंद नीचे के चारों गेंद से सट जाएगा, इधर वाला ये गेंद इससे सट जाएगा, इधर वाला ये गेंद इससे सट जाएगा, यानी जितना भी एडजेसेंट बॉल होगा, अगल बगल वाला जो भी बॉल होगा, वह सब आपस में एक दूसरे के टच में रहेगा, एक दूसरे से सट जाएगा। समझे? देखिए सटा क्या? ऐसी स्थिति में तुम यहाँ पर एक केंद्र माना था, यहाँ पर एक केंद्र माना था, जरा बताओ यही था ना भुजा? यदि इस भुजा की लंबाई, यदि उस घन के भुजा की लंबाई ए है, तो उस एक भुजा में दो बॉल इस तरह से समा गया कि आधा इधर गया और आधा इधर आया। अब बताइए एक रेडियस ये हुआ, एक रेडियस ये हुआ, तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये कुल ए जो है ये टू are के बराबर है? It means in case of S C two R is equal to A, then R is equal to A by two. This is the relation between radius of constituent particles and side of cube in case, in case of simple cube S C. देखिए कि क्या संबंध है आर और ए के बीच, कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें। एक बात तो आपको समझ में आ गया कि सिंपल क्यूब में रेडियस का संबंध ए के साथ क्या है, समझ गए आप? आप सभी लोग अपना अपना आइडेंटिटी पेज निकाल लीजिए, और एक आदमी इसमें काम कर रहा है, वो जब आपसे का, कागज मांगे तो आप उसको दे दीजिएगा। जो भी लिखा हुआ है वो निकाल लीजिए आप। अब सामने में सिर्फ रखिए, जब वो आएगा तो आपसे मांगेगा, कॉपी दे दीजिएगा। आपको कुछ नहीं करना है, बस उसको कॉपी देना है बस। और इस बात के लिए कोई ऐसा बच्चा नहीं है ना इसमें जो छः से सात बजे वाला जाके बैठ गया है। कौन? आप काहे आई इस बैच में? सुबह में सुतले रह गई थे हैं? खड़ी हो जाए। और कोई है क्या? खड़ा होइए। पागल बकलोल सब है।
तुम सब पहले ये डिसाइड कर लो कि तुमको छः से सात में ही आना है क्या, या आठ से नौ में? आठ से नौ में। जितने लोग खड़े हैं, जब आपसे कॉपी मांगा जाए तो आप बता दीजिएगा कि हम छः से सात के स्टूडेंट, या सॉरी छः से सात के जिसके जिस बैच के भी स्टूडेंट, आप बता दीजिएगा कि आपको किस टाइम में क्लास करना है। अभी सबके बैच पर एक लंबा चौड़ा कोडिंग किया जा रहा है। कोडिंग के अंतर्गत आप अपने बैच को चेंज नहीं कर सकते हैं, आपका कॉपी सिर्फ एक ही बैच के लिए वैलिड रहेगा, सिर्फ आठ से नौ के लिए। वहाँ पर सी टू सी थ्री एक बड़ा बड़ा लेटर में लिखा जा रहा है। सी थ्री रहेगा तो वो सी वन वाला कोई लेके बैठ नहीं सकता है सुबह में आपका कॉपी। बहुत होशियारी कर रहे हैं आप लोग, पता चला है गुप्त सूचना के आधार पर कि कुछ बच्चा ऐसा कर रहा है कि छः से सात में पढ़ लेता है, अपना कॉपी आठ से नौ बजे वाला को दे देता है और फुल पेड रहता है उस पर लिखा हुआ, उसी से वो एंट्री कर लेता है। फोटो सब पर है नहीं, तो, तो सब तो एक नंबर का पॉकेट मार है ना रे। तो पॉकेट मार है तो तुम सब के लिए रूल है सब। अब, अब एक आदमी किसी एक ही बैच में आ सकते हैं, दूसरा बैच में नहीं। अब देखो तुम सब जितना नौटंकी करोगे ना उतना परेशानी तुम्हारा ही बढ़ेगा। पहले क्या था कि छः से सात, आठ से नौ किसी में अलाउ हो जाता था, अब वो काम होगा नहीं। अब रोज दिन आप आठ से नौ में ही आइएगा, क्लास छूट गया तो छोड़िए क्लास। नौटंकी आप कीजिएगा तो भुगतेगा कौन? आप ही ना। आपको हम ऐप पर सुविधा दिए कि ऑनलाइन ऑफलाइन पढ़िए, जैसे मन हो पढ़िए, तो आप लोग नौटंकी क्या करने लगे, पूरा पेमेंट नहीं किए। जब रुपया मांगा जाता है तो चले जाते हैं, घर में बैठ जाते हैं, चार पाँच दिन ऑनलाइन पढ़ लेते हैं, फिर जब गर्मा गर्मी शांत होता है तो फिर पहुंच जाते हैं। तो अब क्या किया गया कि अब वीडियो डालना ही बंद कर दिए, व्यवस्था ही बंद, व्यवस्था बंद रहेगा, अपने बिल से निकल निकल के बाहर आएगा, उसको खोजने की क्या जरूरत। बस सीधी सी बात है। जितने लोग खड़े हैं आप अपना बैच टाइम बता दीजिएगा कि आपको रेगुलर आना किस टाइम में है, उस हिसाब से कोडिंग करेगा। आप लोग का जब कॉपी, जो लोग खड़े हैं मैं वो सिर्फ उन्हीं को कह रहा हूँ, जब आपसे कॉपी मांगा जाए तो आप उनको ये बात बता दीजिएगा। बैठ जाइए। क्या ये बात समझ गए आप? सुनिए अब, अब हम आपको बताते हैं बीसीसी का बात। देखो तो यह एक बीसीसी संरचना है क्या? अब बीसीसी संरचना में भी सब गेंद एक दूसरे को टच करेगा, सब गेंद एक दूसरे को टच करेगा तो हम ये चेक करेंगे कि कौन-कौन टच में आ रहा है और कौन-कौन टच में नहीं आ रहा है। जैसे देखिए अब ये बड़ा होना शुरू हुआ, अभी तो घूम रहा है, अभी छोटा हुआ फिर बड़ा होगा। क्या ये बड़ा होना स्टार्ट किया है? तुम एक चीज महसूस करो, यही तुमको फील करना है कि जब ये बीच में सेम टाइप का गेंद रहेगा ना, तो ये बॉल और ये बॉल कभी भी आपस में एक दूसरे को टच नहीं कर सकता है। क्या आप ऐसा महसूस करते हैं? नहीं करते हैं तो देखिए महसूस हो जाएगा। अब देखिए बीचे में अटक गया। यदि इसके भुजा की लंबाई ए है तो आपको लग रहा होगा कि ये दोनों आपस में सट गया, लेकिन ये आपस में सटा नहीं होगा। उस चीज को आपको फ्रेशली देखना है तो यहां से देखिए, क्या ये गैप छोड़ दिया कि नहीं? जब गैप छोड़ दिया तो ये आर है, ये आर है, ये पूरा का पूरा ए है, तो हम क्या करेंगे, क्या कहेंगे, टू are बराबर है ए, क्या कह सकते हैं? इसमें तो टू are और प्लस एक्स भी ना हो जाएगा, लेकिन एक्स के बारे में कोई चर्चा आपको करेगा नहीं, तो ऐसी स्थिति में इस मेथड से आर यहाँ पर नहीं निकलेगा। तो किस मेथड से निकलेगा? देखिए अब ये गड़बड़ी हुआ का है, ये गड़बड़ी इसलिए हुआ क्योंकि बीच में कुछ जगह रह गया, जगह रह गया तो बांटेंगे तो कुछ ना कुछ पार्ट फालतू का बच जाएगा, तो एग्जैक्ट कैलकुलेशन पॉसिबल तब नहीं हो पाएगा वैसी स्थिति में। तो क्या करना है, आपको ढूंढना है वह जगह जहां पर सभी एटम आपस में एक दूसरे को टच करता हो। आप बताइए, दो गो डायगोनल कॉर्नर और बीच वाला एक दूसरे को टच कर रहा है। आप थोड़ा गौर से देखिए, इसके सेंटर को, इसके सेंटर को और बीच वाले को, इसको यदि हम मिला दें तो बताइए ये टच कर रहा है कि नहीं? और आपको नहीं लगता है कि ये क्यूब का डायगोनल है, विकर्ण टाइप का चीज है ये? बोलिए, यदि इस पूरे क्यूब के भुजा की लंबाई ए है तो उस क्यूब का डायगोनल कितना होगा आपको पता है? रूट थ्री ए। ये रूट थ्री ए होता है, नहीं जानते हो तो जानो। यदि किसी घन का भुजा का लंबाई ए है तो उसका डायगोनल रूट थ्री ए होता है, समझे आप? अब आप एक चीज बताइए, ये पूरा का पूरा हो गया रूट थ्री ए, इसमें कौन कौन शामिल हुआ? इस गेंद का आधा गो यहां तक, इस गेंद का आधा गो यहां तक, और इस गेंद का पूरा। तो आपको नहीं लगता है कि एक रेडियस ये और इस गेंद का पूरा का पूरा दो रेडियस यानी पूरा डायमीटर और इसका एक रेडियस, तो आपको नहीं लगता है कि ये पूरे, इस पूरे लेंथ में चार गो आर शामिल हो गया है? इसका मतलब है कि फोर are जो होगा वह रूट थ्री ए के बराबर होगा, आर बराबर हो जाएगा रूट थ्री बाई फोर। समझे या दिक्कत है? यानी बीसीसी का जब केस बनेगा तो वो फॉर्मूला नहीं लगेगा, फिर फॉर्मूला ये लगेगा। क्लियर है? अब भुजा की लंबाई यदि दे दी जाए तो क्या कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स का रेडियस नहीं निकाल सकते हैं बीसीसी में? यही काम आप एससीसी में भी कर सकते हैं, बस फॉर्मूला बदल जाएगा, चूंकि बातें बदल गई, कंसेप्ट बदल गया। क्या इस बात को आप समझे या नहीं? आगे सुनिए, अब हम काम करेंगे बीसीसी पर। बीसीसी पर जब काम करेंगे, सॉरी एफसीसी पर, बीसीसी तो यही था, अब एफसीसी पर देखिए क्या होगा। एफसीसी में भी आपको ढूंढना पड़ेगा कि कौन कट कर रहा है, कौन कट नहीं कर रहा है, नहीं तो फिर काम नहीं हो पाएगा। देखिए अब एक संरचना आ रहा है आपके सामने जो एफसीसी होगा। देखो तो ये एफसीसी है क्या? अब ये धीरे धीरे बड़ा होना शुरू हुआ है। बड़ा होने लगेगा तो आप ऐसे महसूस कीजिए कि इस बार इसके और इसके बीच की दूरी उससे भी ज्यादा बड़ी हो जाएगी। देखिए देखिए बड़ा हो रहा है, देखिए बड़ा हो गया। आपको नहीं लगता है कि ये वाला जो गेंद है, ये गेंद, ये गेंद, ये गेंद, ये सब एक फेस का बॉल है और ये इसके बीच डायगोनल का बॉल है? बोलिए हाँ या ना? मतलब एफसीसी जब बनेगा ना तो एफसीसी देखो यहाँ पर हुआ क्या होगा कि यहाँ पर ये चार एटम इस तरह से एक क्यूब का निर्माण कर रहा होगा और ये एक ऐसा कुछ होगा, लेकिन वो स्ट्रक्चर इतना ना कॉम्प्लेक्स बन रहा है कि वो आपको मतलब दिख नहीं रहा है। यदि हम इस तरह से बनाने लगे तो आपको परेशानी होने लगेगा। तो तुम गौर से देखो, ये वाला जो बॉल है यही ना बीच वाला बॉल है, तो एफसीसी में कौन गेंद एक दूसरे के टच में रहता है? यहाँ तो इतना ज्यादा गैप आ गया ना जी, तो उसको तो हम कंसीडर कर नहीं पाएंगे। ये किसी एक फेस का जो डायगोनल होता है वह एक दूसरे के टच में रहता है। अब बताइए कि यदि एक घन है कोई तो उसका जो एक फेस होगा वह वर्ग होगा कि नहीं? वह एक वर्ग होगा। और इसमें आधा ये लिया, ये पूरा लिया और ये आधा लिया। अब देख रहे हैं एक आर यहाँ पर, दो गो आर इसमें होगा और एक गो आर इसमें होगा, यानी एक बार फिर से ये फोर are होगा। अब ये बराबर किसके होगा? सुनो पहले, वर्ग के भुजा की लंबाई ए हो जाएगी, क्योंकि घन के भुजा की लंबाई हम पहले ही कितना मान चुके हैं, ए। अब ये फोर are यदि ए इसका भुजा का लंबाई है तो वर्ग का विकर्ण कितना होगा, रूट टू ए, तो ये हो जाएगा रूट टू ए के बराबर, आर बराबर हो जाएगा root two by four A, या इसी को चाहे तो लिख सकते हैं A by two root two काट उठ के। समझ में आई बात? तो ऐसी स्थिति में यहां से स्पष्ट है कि इसके भी आर का फॉर्मूला बदल चुका है। अब आप तीन फॉर्मूला पढ़े, तीनों को रिपीट कीजिए। आर बराबर A by two in case of S C, R बराबर root three by four A in case of B C C, and R is equal to A by two root two in case of F C C. ये रेडियस इंपॉर्टेंट। अब से डायरेक्ट रेडियस पूछ देता है, निम्नलिखित में से रेडियस का फॉर्मूला क्या होगा बीसीसी के लिए।
आ रही है बात समझ में? तो इस तरह से आप निकाल लेंगे। और ये सिर्फ ऑब्जेक्टिव के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, यह आगे के न्यूमेरिकल के लिए भी इंपॉर्टेंट है। आगे न्यूमेरिकल भी बहुत सारा है सॉलिड स्टेट में, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट। बात समझ में आ गया? अभी हम बात कर रहे थे परमाणु त्रिज्या का। अच्छा, ये परमाणु त्रिज्या होता क्या है? परमाणु त्रिज्या होता है दो गो सटा हुआ परमाणु जो होता है ना, उसके नाभिक के बीच के आधे दूरी को ही हम बोलते हैं परमाणु त्रिज्या। यह सब आपको इलेवेंथ में आवर्त सारणी में बताया गया है। अब आगे सुनिए, संरचना कभी एससी होती है, कभी बीसीसी होती है और कभी एफसीसी होती है। तो परमाणु का संरचना अलग-अलग कैसे होता है, ये उसके साइज पर ही डिपेंड करता है। जानते हो, यदि बहुत बड़ा साइज रहे ना तो उसका अरेंजमेंट जनरली एससी में होता है, और परमाणु का साइज बहुत छोटा हो तो उसका अरेंजमेंट जनरली एफसीसी में होता है, और परमाणु का साइज यदि बीच का हो तो वह बीसीसी में होता है। अब आप असाइनमेंट देखिए और उसमें देखिए यही बात लिखा होगा। देखिए असाइनमेंट गया, ठीक। देखिए आप कवर पेज जो होता है वो आपके असाइनमेंट का बचाव करता है। अभी कवर पेज भागा है, कल के डेट में ही वो भाग जाएगा। पकड़ के रखिए, पकड़ के। देखो, सुनो ध्यान से, कल घनीय का कोष्टिका में कणों की त्रिज्या पर ही हम छोड़े थे। अब जो जो बात बोले हैं वो बात आप वहां से देखिए, आपको एक बार में दिख जाएगा वो चीज। एससी में ए बाई टू आया है ना, आर बराबर आर बराबर root three root three A by four, और इसमें आया है A by two root two. समझ गया ये सब बात? अब जो समय है उसको वहाँ बढ़िया से देख लेना, तुमको अपने समझ में आ जाएगा। अब समझ में तो हम समझा ही दिए हैं, असाइनमेंट पर भी जो लिखा हुआ समझ में आ जाएगा। परमाणु त्रिज्या, दो नजदीकी परमाणु के केंद्र से बीच की दूरी के आधे को परमाणु त्रिज्या कहा जाता है। नोट लिखा हुआ है, परमाणु का आकार ही क्रिस्टल के संरचना के लिए जिम्मेदार होता है। यदि परमाणु का आकार बहुत छोटा हो तो एफसीसी, यदि आकार बड़ा हो तो एससी, और आकार बीच वाला हो तो बीसीसी का निर्माण होता है। अब आगे लिखा हुआ है, घनीय एकक कोशिका में कुल परमाणुओं की संख्या की गणना। देखिए, वैसे तो ये बात आप हमेशा याद रखिएगा कि एससी में एक परमाणु होता है, बीसीसी में दो और एफसीसी में चार। लेकिन अभी हम ये तुमको बोल दें कि एससी में एक होता है, बीसीसी में दो होता है और एफसीसी में चार, तो ये तुमको कुछ समझ में नहीं आया कि एससी में कैसे आप बोल रहे हैं एक होता है, बीसीसी में दो कैसे होता है, एफसीसी में चार कैसे होता है। इस बात को आप दो तरह से समझिए, एक प्रैक्टिकली ऐसे और एक वीडियो देखकर। पहले प्रैक्टिकली हम आपको समझाते हैं।
और जो जो कहते हैं उसको सुनना और इमेजिन करना, कल्पना करना, तभी समझ पाओगे। मान लीजिए कि आप भी एक ठोस का हिस्सा है और आप अंदर में बैठे हुए हैं और यह एक क्यूब है। यदि आप एक ठोस का हिस्सा है तो इसका मतलब ये एक एकक कोष्टिका है और यहाँ पर जो एकक कोष्टिका है, ये अभी एक एकक कोष्टिका आप जिसमें बैठे हुए ये एक एकक कोष्टिका है, इसके अगल बगल अरबों खरबों एकक कोष्टिका ऐसा ऐसा होगा, मतलब ऐसा ऐसा अरबों खरबों हॉल होगा, यही इसका मतलब है। क्योंकि हमने आपको पहले कहा कि आप ठोस के हिस्सा हैं। अब बताइए इसके बगल में भी हॉल होगा, बगल इस हॉल के इधर भी एक हॉल होगा, पीछे दीवार के पीछे, तो एक हॉल इधर हुआ, एक हॉल इसके पीछे हुआ, एक हॉल उसके बगल में हुआ, और उस बगल वाले हॉल के इधर भी तो एक हॉल होगा। बात समझ में आ रही है आपको? यदि हम इधर से इधर चले जाएं तो अगला हॉल में चले जाएंगे, उस हॉल से सामने चले जाएं तो कोना वाला हॉल में चले जाएंगे, और इस हॉल से इधर सामने चले जाएं तो इस हॉल में चले जाएंगे। अभी हम आपको कितना बोले थे देखने के लिए हॉल? चार, यानी आपको हम चार एकक कोष्टिका में घुमाए हैं। अब जरा इमेजिन कीजिए कि ये जो कोना है ऊपर वाला, आपको ऐसा नहीं लगता है कि उस चारों हॉल का उभयनिष्ठ कोना है? हाँ या ना? यानी ये कोना अभी तक कुल कितने एकक कोष्टिका का हिस्सा बन चुका है? चार। अब और सुनिए, इस हॉल के जो ऊपर हॉल होगा, इस हॉल के ऊपर जो, इस हॉल के, इसके पीछे वाले हॉल के जो ऊपर हॉल होगा, उधर वाले हॉल के ऊपर जो हॉल होगा, और उसके कोना वाले बॉल के ऊपर जो हॉल होगा, आपको नहीं लगता है कि उसका जो नीचे वाला कोना होगा वो वही कोना होगा? यानी यह कोना कुल कितने एकक कोष्टिका का कॉमन कॉर्नर है? आठ। समझे? या किसी को दिक्कत है कुछ इसमें? अब सुनो, इसका यह साफ मतलब है कि किसी भी घन में एक कोना जो होता है ना, वह किसी एक कॉर्नर का, किसी एक एकक कोष्टिका कोना नहीं होता है, वह आठ आठ एकक कोष्टिका का उभयनिष्ठ कोना होता है। क्या बात समझ में आई? अब आइए फिर से अकेले एकक कोष्टिका इस पर, इस एक एकक कोष्टिका मान लीजिए यह एक आद्य एकक कोष्टिका है, सिंपल क्यूब है। तो सिंपल क्यूब यदि ये है तो आप ये बताइए कि कहां कहां बॉल होगा? सभी कोना पर, सिर्फ कोना पर? क्या ये बात समझ में आ रहा है? अच्छा एक बात बताइए आप, हम एक बड़े से बॉल को उस कोना में फिट कर दें तो क्या उस बॉल का पूरा का पूरा हिस्सा इस क्यूब का हिस्सा माना जाएगा?
कुछ भाग कुछ भाग बाहर नहीं रहेगा, कुछ भाग अंदर रहेगा और बहुत बड़ा भाग बाहर रहेगा। कैसे? अब आप इसको समझिए। इस कोना पर जब आप बॉल डालिएगा तो सिर्फ इस कोना का वो बॉल नहीं माना जाएगा, उस आठों क्यूब का बॉल माना जाएगा और आठों क्यूब में बराबर रूप से वो बॉल फैला हुआ होगा। यानी इस एक क्यूब को कितना हिस्सा मिल पाया? वन बाई एट, मतलब उसका आठवां भाग। क्या ये बात समझ में आया आपको? इसका ये मतलब हुआ कि सिंपल क्यूब में एक कोना से इस क्यूब को एक गेंद का एक बटा आठवां हिस्सा ही मिल पाएगा। और ऐसा ऐसा कितना कोना होता है सिंपल क्यूब में? आठ न होता है। तो एक कोना से वन बटा एक, एक कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल से एक बटा आठ मिलेगा तो आठ कोना से कितना मिलेगा? एक बटा आठ गुना आठ, आठ से आठ कट जाएगा और कुल परमाणु हो जाएगा एक। यानी काट छांट कर यदि हम सबको एक जगह एकत्र करें तो पता चला कि सिंपल क्यूबिक में केवल एक वो प्रभावी परमाणु रह पाएगा। समझे आप? लेकिन यदि आपसे कोई पूछे कि सिंपल क्यूब को बनाने में कुल कितना परमाणु भाग लेता है, भाग लेता है आठ गो, लेकिन इफेक्टिव कितना हो पाता है? एक गो। इफेक्टिव का मतलब अंदर में कितना हिस्सा रह पाता है, कितना रह पाता है? क्लियर है ये चीज? यानी कभी भी कॉर्नर पर गेंद रहे तो एक क्यूब को उसका एक बटा आठे भाग मिल पाएगा। समझ में आ गया? अब आइए बीसीसी में। बीसीसी में सब कॉर्नर पर गेंद रहता है और एक गेंद रहता है बॉडी के सेंटर पोजीशन पर। तो बॉडी के सेंटर पर रहेगा, ये तो कहीं छिटका नहीं, ये तो बीच में फंसा रह गया। इसका मतलब इसका पूरा का पूरा हिस्सा एक क्यूब का हिस्सा माना जाएगा। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आठों कॉर्नर मिलाकर एगो मिलेगा और एगो मिलेगा बीच से, तो कुल मिला के इसमें गेंद हो जाएगा दो गो, मतलब कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल्स यानी एटम हो जाएगा दो। इसका मतलब इसका इफेक्टिव एटम प्रभावी परमाणु दो हो जाएगा। अब एफसीसी में आइए, आठों कॉर्नर पर गेंद, तो आठों कॉर्नर से मिलके एगो गेंद बनेगा और सब फेस के ना बीचों बीच एक गो गेंद रहता है। अब जैसे मान लीजिए इस पूरे क्यूब का एक बॉल इसके बीचों बीच है, इस, इस दीवार के बीचों बीच, तो आधा आ पाएगा अंदर, आधा जाएगा बाहर। तो आधे गो न मिल, एक फेस से तो आधा गो ही ना मिल पाया। टोटल फेस कितना होता है? छह फेस ना होता है। सामने वाला, इधर वाला दो, तीन, चार, ऊपर नीचे छह, तो छह गो में आधा आधा गो कट कट के मिलेगा तो तीन गो मिला, तो आठों बीच में कैसे?
आठों कॉर्नर से एक गो बनेगा और फेस सेंटर से तीन गो बनेगा, तीन प्लस एक चार, यानी एफसीसी में प्रभावी परमाणु हो गया चार। प्रभावी परमाणु को हम लोग कैपिटल एन से या कैपिटल जेड से सूचित करते हैं। तो एससी के लिए कैपिटल एन का मान एक, बीसीसी के लिए कैपिटल एन का मान दो और एफसीसी के लिए कैपिटल एन का मान चार। यानी एससी के लिए प्रभावी परमाणु एक, बीसीसी के लिए प्रभावी परमाणु दो और एफसीसी के लिए प्रभावी परमाणु चार। यह भी एक इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। आई बात समझ में? अब जो बात हम अभी आपको फील करा रहे थे, मतलब इमेजिनेशन करा रहे थे, अब उस चीज को आप फील कीजिएगा। देखिए वीडियो, समझ में आ रहा है? और आएगा, अभी और आएगा ना रे, गलत थोड़े हम बोलते हैं। देखो बोलते हम सही हैं, किसी को गलत लग जाता है ये उसकी गलती है, इसमें हमारी क्या गलती है। बहुत सारे लोग हैं जो हमको देखकर बहुत परेशान रहते हैं, इसमें हम क्या कर सकते हैं? कुछ कर सकते हैं क्या? बहुत सारे लोग हैं, तुमको भी देखकर कुछ लोग जलते होंगे। अरे तुम्हारे दोस्त लोग, तुम्हारा दुश्मन लोग, फिर देखो तो सब गलत मत सोचो। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि यदि हमसे किसी को समस्या है और वो भी बिना किसी मतलब के, तो इसमें हमारा क्या दोष है? है तो है, रहने दीजिए। देखो वीडियो देखो, एक्चुअल में हम खिस्सा में उलझना नहीं चाहते क्योंकि हमारे पास टाइम उतना है नहीं कि तुमसे हम खिस्सा करें, नहीं तो बहुत करते, मेरे पास भी बहुत खिस्सा रहता है, लेकिन हम बात नहीं कर पाते ढंग से, इसीलिए कि पढ़ाना रहता है बहुत। देखिए सुनिए, यह एक सिंपल क्यूब है, आपको दिख रहा है, और थोड़ा गौर से देखना है इसको। बड़ा करेगा पहले एटम को, कर दिया बड़ा। अब देखो इसमें टोटल आठ गो परमाणु लग रहा है कि आठ गो है। अब क्या करेगा, काट छांट के ना इसको सीधा करेगा पहले, और इसको एक परफेक्ट क्यूब का आकार देगा। गेंद का वह हिस्सा जो क्यूब के बाहर रहेगा उसको ये काट के हटा देगा।
देखना, अब देखिए इसको, वो चक्कू लाएगा, ले उड़ा दिया। अब तुमको क्या दिख रहा है? एक, एक अब देखो क्यूब दिख रहा है। अब ये को, अब ये क्यूब परफेक्ट क्यूब है। देखो ये केंद्र हुआ, केंद्र हुआ, एकदम बीचों बीच काट के हटाया, बढ़िया कलाकार था, अच्छा काटा है। अब आप इसको देखिए कि सब एटम को नहीं, अब, अब जितना हिस्सा बचा हुआ है ये क्या करेगा, सबको जोड़ियाना शुरू करेगा। अब देखो, देखा कितना एटम हुआ। अब समझ में आया कि सिंपल क्यूब में कैसे एक एक परमाणु होता है। उम्मीद करते हैं उतना बोलने से बेहतर था डायरेक्ट ये दिखा के कह देते कि एक होता है, लेकिन तब तो उतना बढ़िया से नहीं बुझता जितना बढ़िया से हम सोचते हैं तुमको बुझाना, इसीलिए ये समझ में आ गया। तो एससी में प्रभावी परमाणु एक। अब, अब बीसीसी है ये। अब बीसीसी में देखिए, अभी देखिए बीसीसी में ये जो क्यूब बना है ना, ऐसा लगता है कि, लगता है क्या कि देखने से ये क्यूब है नहीं, लेकिन ये क्यूब है। देखिए उड़ा दिया, फिर देखो, अब देखो तो अब तुमको ये एक क्यूब नजर आ रहा है? नहीं नजर आ रहा है? तनी बड़ा करके देखो, आ रहा है पर ये एक क्यूब नजर। अब इसको भी वही काम करना शुरू करेगा जो पहले ही कर रहा था, फिर इसको वही अलग करना शुरू करेगा, ले फिर जोड़ जाना शुरू किया सबको। कितना एटम हुआ? तो एफ बीसीसी में प्रभावी परमाणु दो। अब इसी बात को आप एफसीसी पर समझिए। देखिए अभी आप एक चीज देखे थे कि सिंपल क्यूब में केवल दो पर, एक परमाणु आ पाता है, बीसीसी में दो, दो और एफसीसी में चार। अब जरा सोचिए कि सेम जगह में एक गो आया, सेम जगह में दो गो आया, सेम जगह में चार गो आया, तो सबसे जटिल संरचना किसका बनेगा? एफसीसी का। और सबसे खाली खाली संरचना किसका बनेगा? एससी का। इसका भी एक अलग महत्व है, आगे जब पढ़ोगे तो समझ में आएगा। अब एफसीसी का देखिए, नजारे भी देखे इशारे भी देखे, देखा ना रे। और देखिए, और देखिए, नाम क्या चीज है, इज्जत क्या है। क्या हो गया भाई, क्या दिक्कत है? अच्छा, वो सोचा गाना वाला कुछ लाइन बोले तब तक हम आराम कर लेते हैं। देखिए, ये एक एफसीसी संरचना है जो अभी छोटा दिख रहा है तो आपको ये क्यूब के रूप में भी नजर आ रहा होगा, लेकिन जब बड़ा होगा तो लगेगा कि क्यूब है ही नहीं, लेकिन वास्तव में ये क्यूब है। अब आगे देखिए, अब पहले इसको बड़ा करेगा और तुमको बताएगा कि एफसीसी में ये ऐसा रहता है। ऐसा देखने पर कोई कहेगा कि क्यूब है? वास्तव में इसकी संरचना को यदि मिला दिया जाए, सभी कॉर्नर को आपस में यदि मिला दिया जाए तो ये क्यूब बनाएगा, और ये मिलाएगा नहीं, सीधे काट के ही बना देगा क्यूब। हथौड़ा है, ये औजार है इसके पास, बड़ा कड़गड़, देख लो। अब तुम अब तुम फील कर रहे हो इस बात को? देखिए तो ये अब ये क्यूब नजर आ रहा है, आ रहा है, और आपको यह भी नजर आना चाहिए कि ये सबसे जटिल टाइप का दिख रहा है। इसके अंदर देखो ये खाली जगह है, ये खाली जगह है, लेकिन उस सब की तुलना में इसमें कम खाली जगह है। एस में तो बीच में पूरा का पूरा होल था, इसमें तो कुछ ऐसा नहीं है। अब यहाँ पर फिर वही जोड़ियाने वाला काम शुरू करेगा। और देखो सब कोना वाला को जोड़िया के अलग कर लिया। अब तुमको दिखाएगा कि बगल वाला ये सब बचल है, ये फेस वाला आधा आधा को, अब इसको भी जोड़िया देगा। कुल मिला के कितना बना? चार। Therefore the total number of atoms per face centred unit cell is the one plus three is equal to four. तो टोटल इफेक्टिव एटम हो गया एफसीसी में चार। समझ में आ गया? इस तरह से ये बात जरूरी था आपको समझना, और उम्मीद करते हैं आप बेहतर समझे होंगे। और इतना करने के बाद भी समझ में ना आए तो चुल्लू भर पानी देखिए, कहीं मिले तो मिले तो जुगाड़ कर लीजिए, ये जरूरी है। इधर देखो, हमारी तरफ देखिए, अब कुछ बात आपको समझाना है। एससी में एक परमाणु, बीसीसी में दो परमाणु और एफसीसी में चार। अच्छा एक बात बताओ, यदि हम तुमसे पूछें कि एक एकक कोशिका का, अच्छा एकक कोशिका किस चीज से बनता है? परमाणु से। हम यदि तुमसे पूछें कि एक एकक कोशिका का भार कितना होगा, तो एक एकक कोशिका का भार उतना ही होगा जितना उसमें परमाणु का भार होगा। तो एससी में एक परमाणु रहता है, इसका मतलब यह हुआ कि एससी के एक एकक कोशिका का भार एक परमाणु के भार के बराबर होगा। बीसीसी में दो परमाणु का भार एक के बराबर होगा, क्योंकि एक, एक इकाई सेल में, एक यूनिट सेल में ना दो परमाणु रहता है, और एफसीसी में? एक एकक कोष्टिका का भार चार परमाणु के बराबर होगा। इसका मतलब यहाँ से यह स्पष्ट समझ में आ रहा है कि परमाणु के भार का संबंध एकक कोष्टिका की संख्या से है। क्या परमाणु के भार का संबंध है जी? अब देखिए कैसे भार का संबंध है। अब यदि हम आपसे एक क्वेश्चन, यही बात को वहाँ लिखा हुआ है, क्योंकि कोई भी एकक कोष्टिका परमाणु से बनता है, अतः कुल परमाणु का भार और सभी एकक कोष्टिका के कुल परमाणु की संख्या का भार बराबर होगा। अब इस पर एक क्वेश्चन है, हम दो क्वेश्चन है, हम एक समझा देते हैं, एक कुछ नहीं बोलेंगे, आपको बना कर लाना है। क्वेश्चन है कि 46 ग्राम बस एक मिनट में हम छोड़ दे रहे हैं, देखिए इधर। क्वेश्चन है कि 46 ग्राम सोडियम है, यानी सोडियम धातु कितना ग्राम है? पूछता है तुमसे कि इसका क्रिस्टलीकरण एक बार एससी में होता है, एक बार बीसीसी में होता है और एक बार एफसीसी में होता है। देखिए, किसी एक तत्व का क्रिस्टलीकरण एक के तरह से हो सकता है, या तो एससी या तो एफसीसी या बीसीसी, लेकिन ये कहता है कि नहीं, एक एक करके ना आप तीनों पर काम कीजिए, एक बार एससी में करवाइए, एक बार बीसीसी में करवाइए और एक बार एफसीसी में करवाइए। तो कहता है कि 46 ग्राम का क्रिस्टलीकरण जब एससी में बनाइएगा तो बताइए कितना एकक कोष्टिका बनेगा। आपको ऐसा नहीं लगता है कि इसमें जितना परमाणु होगा उतने एससी एकक कोष्टिका बनेगा, चूंकि एक एकक कोष्टिका में एक को परमाणु होता है। 46 ग्राम सोडियम को तुम बदल दो मोल में तो छियालीस बटा तेईस मोल, दो मोल होगा, दो मोल में एटम होगा दो गुना six point zero two three into ten to the power twenty three. बोलिए हाँ या ना? जितना एटम उतना एकक कोष्टिका एससी के केस में, क्योंकि तुम देखा है ना कि एक, एक एटम ही ना एक एकक कोष्टिका का निर्माण कर देता है, तो इतना एटम इतने का निर्माण करेगा। अब यदि तुमसे यही क्वेश्चन हम करें बीसीसी के लिए, तब दो गो परमाणु मिलेगा तब एक एकक कोष्टिका बनेगा। तो बताइए इतना परमाणु से कितना बनेगा? इतना बटा दो। अरे तो समझ रहा है इस बात को? दो परमाणु एक बीसीसी बनाता है तो एक परमाणु कितना बनाएगा? तो इतना कितना बनाएगा, बन जाएगा। अब यदि एफसीसी का बात करें तो हम कहेंगे कि चूंकि चार परमाणु एक एक कोष्टिका बनाता है, चूंकि अभी तुरंत एफसीसी में इफेक्टिव परमाणु तुम चार पढ़े हो, तो चार परमाणु एक एक कोष्टिका बनाता है तो एक परमाणु कितना बनाएगा? तो इतना परमाणु कितना बनाएगा, इसमें तुमको चार से भाग देना पड़ेगा। बना लोगे इसको? इसी तरह का एक और क्वेश्चन है, उसको आप पढ़ लीजिए, घर से इसको बना के लाइएगा।